My dear students, welcome back to my channel. आज आपको इस वीडियो में बालाजी प्रकाशन कक्षा नाइन्थ गणित चैप्टर rekhaen avam kon से जो है विविध प्रश्नावली या बहुविकल्पीय प्रश्न कह सकते हैं, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, यह ऑब्जेक्टिव टाइप का प्रश्न है, ठीक है। तो यह आपकी बुक में जो है रेखाएँ और कोण से संबंधित पंद्रहवां प्रश्न है, जिसमें दिया गया है, दिए गए चित्र में ज्ञात कीजिए कि a plus B बराबर, यानी a plus B जो है उसका वैल्यू बताना है जोड़कर। ऑप्शन है एक सौ सत्ताईस डिग्री, एक सौ सात डिग्री, पैंतालीस डिग्री और चौवन डिग्री, यानी चारों में से कोई एक आंसर सही होगा। हमें एक्स ए प्लस बी का वैल्यू बताना है। तो देखते हैं ए प्लस बी है कहाँ, तो यहाँ पे देखेंगे आपको ए प्लस बी यहाँ मिल गया है, ठीक है। ए प्लस बी यहाँ मिल गया है और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे खाली है, और यह ए प्लस बी जो है जो बना है वो त्रिभुज में है, ठीक है, त्रिभुज का निर्माण हो रहा है। तो त्रिभुज में आप तभी कोण निकाल पाएंगे जब इसमें तीन कोण हों और तीन कोण में दो कोण ज्ञात हो, तो हम एक कोण का मान निकाल सकते हैं। चूँकि इसमें ए प्लस बी पूछ रहा है और ए प्लस बी दोनों त्रिभुज में है और दो कोण एक साथ नहीं निकाल पाएंगे क्योंकि यह भी हमें नहीं पता है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, अगर हम थोड़ा सा यहाँ ध्यान दें, आप देख सकते हैं कि मुझे ए प्लस बी ज्ञात करना है। अगर यह कोण मालूम चल जाए तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल हो जाएगा एक सौ अस्सी अंश। तो इस कोण को ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे देखते हैं इसमें और इसमें इन दोनों में रिलेशन हो जाएगा शीर्षाभिमुख कोण से। आप पढ़े हैं कि जब दो रेखा, एक रेखा इधर ए डी और एक रेखा यहाँ जो सी ए, इस तरह से जो है प्रतिच्छेद कर रही हैं, एक इधर से जा रही है एक इधर से, और जब दो रेखाएं परस्पर प्रतिच्छेद करती हैं तो आमने सामने, ये दोनों आमने सामने जो हैं यह शीर्षाभिमुख कोण हो जाएंगे और शीर्षाभिमुख कोण आपस में बराबर होगा। जैसे जहाँ यहाँ एक्स धन नौ है तो यह भी एक्स धन नौ होगा क्योंकि यह दोनों शीर्षाभिमुख कोण से बराबर हो जाएंगे। और आपसे पूछ रहा है ए प्लस बी, तो अगर इसका वैल्यू यहाँ आ जाए एक्स प्लस नौ, तो ये तीनों कोण त्रिभुज के अंतःकोण हो जाएंगे और त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल एक सौ अस्सी हो जाएगा और यहाँ पे हमें एक ए प्लस बी का मान निकल जाएगा। लेकिन जैसे ही x plus नौ यहाँ लिखेंगे तो x की वैल्यू आप क्या रखेंगे ये भी ज्ञात नहीं है, ठीक है, क्योंकि x plus नौ यहाँ आ जाएगा लेकिन x की वैल्यू क्या होगी, वो कितना होगा, इसका वैल्यू हमें जो है मालूम नहीं है। तो सबसे पहला काम है हमें x की वैल्यू निकालना, नहीं तो हम यहाँ पे x plus नौ यहाँ x plus नौ लिख देंगे, लेकिन x की वैल्यू क्या रखेंगे क्योंकि मुझे x की वैल्यू भी रखना होगा। तो इसके लिए हमें दूसरा लाइन अपनाना होगा। कौन सी लाइन, देखें आप देख पा रहे हैं कि जो ए डी है, ए से लेकर डी तक एक सरल रेखा है, इस पे तीन कोण बन रहे हैं, एक्स बटे दो, पाँच एक्स बटे दो माइनस वन और एक्स धन नौ। यह एक ही रेखा पे बन रहे हैं, यह कोण, यह कोण, यह कोण एक ही रेखा पे बन रहे हैं, इसलिए तीनों कोण क्या हो जाएंगे, हो जाएंगे रैखिक युग्म के कोण, और तीनों का योगफल हो जाएगा एक सौ अस्सी अंश। एक ही रेखा पे कितने भी कोण बने उनका योगफल एक सौ अस्सी होगा। तो तीनों को जोड़ के एक सौ अस्सी के बराबर कर देंगे, यहाँ से मुझे x की वैल्यू निकल जाएगी। जैसे x की वैल्यू मुझे मिल जाएगी, यहाँ पे मैं रख दूंगा, यह दोनों हो जाएंगे शीर्षाभिमुख कोण से बराबर, और त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग का फार्मूला लगा दूंगा। तो सबसे पहला काम जरूरी है x का वैल्यू। अगर x की वैल्यू मालूम होता तो मुझे इतना काम नहीं करना पड़ता। अब क्या करना है, सबसे पहले आप लिखेंगे चूंकि ए डी एक सरल रेखा है, जो ए डी है एक सरल रेखा है, चूंकि ए डी एक सरल रेखा है, ठीक है, सरल मतलब सीधी रेखा, और सीधी रेखा उस पर तीन एंगल बन रहे हैं। आप देख सकते हैं कि x बटे दो, उसी पे x बटे दो भी है, और प्लस ए वाला, इसको हम थोड़ा सा गुणा करके भी रख सकते हैं, क्योंकि इसको जब गुणा करेंगे तो एक लाइन मेरा बच जाएगा। पाँच का गुणा x बटे दो में करेंगे तो पाँच एक्स बटे दो हो जाएगा, गुणा करके लिख दें, और माइनस भी है इसमें, माइनस लगा देंगे, और पाँच करने पाँच हो जाएगा। यानी जो मेरा दूसरा कोण है वो पाँच का गुणा करेंगे पाँच एक्स बटे दो माइनस पाँच हो जाएगा, ठीक है। ये दो कोण हो गए। अब प्लस तीसरा कोण, तीसरा कोण क्या है, एक्स धन दो, एक्स धन नौ, ठीक है। यह कोण, यह कोण, यह कोण, तीनों रैखिक युग्म के कोण होंगे, इनका योगफल हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री। आप रीजन लिख देंगे रैखिक युग्म के, यहाँ पे लिख दिए सॉरी रैखिक युग्म से, ठीक है। यह रैखिक युग्म के कोण है, तीनों का योगफल। अब करना क्या है, जो x वाला है उसको एक तरफ कर लीजिए, यहाँ x बटे दो, पाँच एक्स बटे दो, x एक तरफ कर लीजिए, और दा, दाहिनी तरफ सबको भेज दीजिए गिनती को। तो रखेंगे यहाँ पे x बटे दो धन पाँच एक्स बटे दो, और x कहाँ पे है, यहाँ पे है, तो सभी x को हम एक तरफ कर लेंगे ताकि उसका वैल्यू निकाल पाए, और बराबर है, और सबको हम लोग दाहिने पक्ष भेज देंगे। दाहिना पक्ष में एक सौ अस्सी अंश है ये है आपका, और यहाँ पे देख रहे हैं ये जो माइनस पाँच है उधर जाके प्लस पाँच हो जाएगा, गिनती एक तरफ हो जाए, और प्लस नौ जो है उधर जाएगा तो माइनस नौ हो जाएगा। इस तरह से हमने किया क्या है, चर को एक तरफ अचर को एक तरफ कर दिया है गिनती को, ताकि जोड़ने घटाने में आसानी हो। यहाँ देख पा रहे हैं इसका हर दो है, इसका हर दो है, इसके नीचे कुछ नहीं है, हर तो इसका हर एक होगा, तो दो दो एक का एल सी एम जब निकालेंगे आप तो आपका एल सी एम हो जाएगा दो, ठीक है, क्योंकि इसका हर कुछ नहीं तो एक है। दो से दो में भाग देंगे तो कुछ नहीं होगा आपका, वही बचेगा एक्स भर बचेगा। इस दो से भाग देंगे दो में कट जाएगा, बचेगा आपका पाँच एक्स।
लेकिन यहाँ पे कुछ नहीं है तो इसका हर तो एक होता है, एक का भाग देंगे दो में दो बार जाएगा, दो का एक्स में गुणा करेंगे दो एक्स हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसका हर तो एक होगा, एक का भाग देंगे दो में दो एक्स हो जाएगा। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको घटा लेंगे, देखिए एक सौ पचासी में पाँच जोड़ेंगे एक सौ पचासी होगा, एक सौ पचासी में आप लोग जो है नौ निकाल देंगे तो क्या हो जाएगा एक सौ छिहत्तर। तो एक सौ अस्सी में पाँच जोड़ेंगे एक सौ पचासी में से नौ जाएंगे, घटाएंगे तो एक सौ छिहत्तर हो जाएगा आपका, ठीक। अब इनको जोड़ लें सब, कितने एक्स हो गए, एक एक्स पाँच एक्स दो एक्स, तो एक एक्स पाँच एक्स छः एक्स और छः दो आठ एक्स हो जाएगा। तो टोटल आपका आठ एक्स हो गया बटे दो बराबर आ गया एक सौ छिहत्तर। आप एक सौ छिहत्तर के नीचे चाहें तो आप एक भी बना सकते हैं भिन्न। अब देखेंगे दो, जब दोनों तरफ भिन्न हो अंश से अंश काट सकते हैं, हर से हर काट सकते हैं अगर कटने लायक है तो। देखिए आठ से कट जाएगा, आठ दोनों सोलह, एक बचेगा, आठ दूनी सोलह हो जाएगा बाईस। तो अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स एक एक्स हो जाएगा और बाईस दूनी चौवालीस। यह एक्स की वैल्यू निकल गई और एक्स की वैल्यू निकालना बहुत ज़रूरी भी था। अब करना क्या है, यहाँ पे मैं कर दे रहा हूँ, मेरे पास स्पेस नहीं है। अब देखना है एक्स की वैल्यू, यहाँ हमें निकालना था ए प्लस बी, तो ए प्लस बी तो एक त्रिभुज के अंदर है, क्योंकि यह जो आकृति आप देख रहे हो ये आकृति क्या है, ये आकृति एक त्रिभुज है और त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों में ए शामिल है। तो ए बी का मान निकालना है, तो अगर इस कोण को हम लोग ज्ञात करें तो हो जाएगा आपका। तो इस कोण को हम लोग क्या दे देंगे, एक्स प्लस नौ, क्या दे देंगे, एक्स प्लस नौ, क्योंकि यहाँ पे चूंकि नामकरण यहाँ पे हो नहीं पा, यहाँ पे नामकरण ए है, ए इसको अगर मान लीजिए ओ है प्रतिच्छेद बिंदु और यहाँ ए कुछ मान लीजिए इसको पी क्यू आर कुछ भी है, तो जितना एक्स धन नौ है उतना यहाँ भी हो जाएगा एक्स धन नौ हो जाएगा। कैसे हो गया, क्योंकि यह दोनों रेखाएं परस्पर क्या हैं, प्रतिच्छेद कर रही हैं। देखिए ए डी और इधर वाली रेखा ए आपस में क्या कर रही हैं, प्रतिच्छेद कर रही हैं, तो आमने सामने के कोण क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो आप इस तरह भी लिख सकते हैं, इसका हम नामकरण कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे प्रतिच्छेद बिंदु ओ है, इसका नामकरण नहीं दिया गया है, तो आप इसको क्या मान लीजिए, जैसे ए बी सी डी है तो इसको आप ई मान लीजिए अपने मन से, इसको एफ दे दीजिए क्योंकि इसका भी नामकरण नहीं है तो इसको एफ दे दीजिए, ठीक है। ऐसा करने के लिए, क्योंकि हमने तो इसे डायरेक्ट कर दिया है एक्स प्लस नौ, यह भी एक्स प्लस नौ शीर्षाभिमुख से, लेकिन आप अगर दर्शाना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं चूंकि ए ए डी, यह ए डी रेखा और ए सी ई, ए डी एवं इधर वाला सी परस्पर प्रतिच्छेद करते हैं, परस्पर प्रतिच्छेद करते हैं, यानी दोनों काट रही हैं एक दूसरे को, जब परस्पर प्रतिच्छेद करते हैं तो क्या है, दोनों एंगल बराबर हो जाएगा। ठीक है, इधर वाला एंगल, इधर वाले एंगल जो है आप इसको देख सकते हैं, इस त्रिभुज में एक कोण क्या है, आप चाहें तो ए ओ ई कह सकते हैं या एफ ओ ई कह सकते हैं, दोनों बात एक क्या हुई। तो इधर वाला कोण जो है उसको नाम दे देंगे एफ ओ ई, यानी कोण एफ ओ ई। आप चाहें तो एफ ओ, क्योंकि इस प्रतिच्छेद बिंदु को हमने ओ दिया है, एफ ओ ई लिखें या ए ओ ई लिखें, बात एक हुई। यह किसके बराबर हो जाएगा, यह जो है इसके बराबर हो जाएगा सी ओ डी के, कोण सी ओ डी के। क्यों? क्योंकि यह कोण सी ओ डी है, इधर वाला एफ ओ ई है, यह दोनों आपस में आमने सामने शीर्षाभिमुख कोण बना रहे हैं, ये बराबर हो जाएंगे। आप रीजन लिख देंगे शीर्षाभिमुख कोण से, शीर्षाभिमुख। जब दो रेखाएं परस्पर प्रतिच्छेद करती हैं तो आमने सामने बने कोण शीर्षाभिमुख कोण कहलाते हैं और सदैव बराबर होते हैं शीर्षाभिमुख कोण से। ये रीजन आप जरूर लिख देंगे ताकि एग्जामिनर समझे कि आप कहाँ से इसको लिखे हैं। अब देखें एफ ओ ई, अब चूंकि सी ओ डी, देखिए सी ओ डी एक्स धन नौ है, कितना है जी, तो यहाँ पे एफ ओ ई वैसे रह जाएगा, एफ ओ ई वैसे हो जाएगा, और सी ओ डी ये कितना है, एक्स धन नौ, एक्स धन नौ, ठीक। तो एफ ओ ई भी हो जाएगा हमारा एक्स धन नौ, क्योंकि एफ ओ ई अंदर हो जाएगा एक्स धन नौ। अब करना क्या है, ऐसे रहने देंगे, आप चाहें तो समीकरण भी मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दो एंगल हो गया है, इसको अगर आप एक मानते हैं, आप इसको दो मानते हैं, इसकी आवश्यकता पड़ेगी। अब क्या करना है, मुझे जो ए प्लस बी निकालना है वह ए प्लस बी एक त्रिभुज के अंदर है, और कौन सा त्रिभुज के अंदर है देखेंगे, चूंकि एफ ओ ई देख सकते हैं, F O F O E उसी के अंदर है ना, त्रिभुज के अंदर, तो एफ ओ ई एक त्रिभुज है, एक क्या है, त्रिभुज है, त्रिभुज का प्रतीक बना दिया। और जब त्रिभुज है तो त्रिभुज के तीनों अंतःकोण, क्योंकि अंदर बने हुए हैं, त्रिभुज के तीनों अंतःकोण का योग एक सौ अस्सी होगा। तो अब देखिए एक यहाँ पे एक कोण है ए, उसी त्रिभुज के अंदर ए है, फिर बी है, ठीक है, एक कोण ए है, दूसरा कोण बी है, तीसरा कोण है एक्स धन नौ, ठीक है, तीसरा कोण क्या है, एक्स धन नौ, ठीक है, बराबर यह क्या हो जाएंगे, एक सौ अस्सी अंश हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि त्रिभुज के तीनों अंतःकोण है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होगा। एक तो दिया था ए बी, और तीसरा हमने शीर्षाभिमुख से लगा दिया एक्स धन नौ, ये तीनों कोण हो जाएंगे आपके एक सौ अस्सी अंश। लिख देंगे आप त्रिभुज के कोण योग गुण से, कोण योग गुण से त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है। अब करना क्या है, आपको ए प्लस बी का मान बताना था, ठीक है। तो ए प्लस बी आप ऐसे रहने दीजिए, ए प्लस बी, और यहाँ जो x है, x की वैल्यू आप निकाल चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे समीकरण वन में हमने x की वैल्यू चौवालीस निकाला है, ठीक है। तो यहाँ चौवालीस कर देंगे x की जगह पे, अब प्लस नौ आपका वैसे उतर जाएगा, बराबर एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा, ठीक है। तो आप ऐसे रहने देंगे ए प्लस बी और प्लस चौवालीस नौ, नौ चार तेरह, हासिल एक चार एक पाँच, तिरपन हो गया, ठीक है, बराबर एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। अब करना क्या है, ए प्लस बी का मान पूछ रहा था, ए प्लस बी को आप रोक लीजिए बाएं तरफ, और इधर एक सौ अस्सी अंश दाहिनी तरफ है, और धन तिरपन उधर जाएगा तो माइनस तिरपन हो जाएगा, और हो जाएगा आपका, देख सकते हैं ए प्लस बी बराबर, घटा लीजिए, दस में से तीन जाएगा सात हो जाएगा, ये सत्रह हुआ, सत्रह में से पाँच गए बारह, यानी एक सौ सत्ताईस डिग्री हो गया। जो ए प्लस बी की वैल्यू आई वो आपकी हो गई एक सौ सत्ताईस डिग्री, आप आसानी से देख सकते हैं। और आपसे यही पूछा जा रहा था कि ए प्लस बी की वैल्यू बताना है। अब बहुविकल्पी में था और वह जल्दी आ जाता, लेकिन इसको सॉल्व करना अगर आपको लगाना हो कॉपी में सॉल्व कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ए प्लस बी की वैल्यू कितना पूछा था, उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे, और देखिए यह विकल्प में है कि नहीं। तो हमने जो है एक सौ कितना किया है, एक सौ सत्ताईस डिग्री, तो एक सौ सत्ताईस डिग्री आप देख सकते हैं किस विकल्प में है। तो आप ध्यान से देखेंगे कि जो पहला ऑप्शन है ए, वही एक सौ सत्ताईस डिग्री दिया है, तो पहला ही ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। तो इस तरह से आप दिए गए कोणों का मान ज्ञात कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको समझ में आए तो उसको लाइक, शेयर और कमेंट करें, और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ताकि आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियो बनाते रहें। इसी तरह का लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास स्थित बेल को भी प्रेस कर दें, ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। तब तक के लिए take care, thank you, good bye.